आखिर सनी देव क्यों नराज हो जाते हैं और इनके परकोप से आप बचना चाहें तो आपको क्या करिय करने चाहिए तो मित्रू सनी देव जो है वह सूर्य पूत्र है और वह परतेक व्यक्ति को उसके कर्मों के फलका हिसाब देते हैं जिन जातकों की कुंडलिनी में सनी देव सूव होते हैं उनके कर्मों से परसन होते हैं वह उनके लिए सुख और सोभाग्य की बरसात कर देते हैं लेकिन अगर यह किसी पर नराज हो जाएं तो उसका जीवन दुखों से भर देते हैं ऐसे में इनको गुसा दिलाने की भूल कभी न करें नहीं तो बर्बाद कर देंगे आपको बहुत से लोग जाने अंजाने में कुछ ऐसे काम करते हैं कि जिनकी वज़े से सनिदेव की वक् लेना चाहिए कि उनकी नराजगी के संकेत क्या है लक्षन क्या है जिन से आप समझ सकते हो कि आपके उपर सनिदेव की नराजगी चल रही है तो सबसे पहले जिन लोगों के उपर सनिदेव नराज होते हैं उनके मन में हमेशा बेचैनी बनी रहती है घबराट का वैसी का र बिगडने लगते हैं तो इसका मतलब भी यही है कि सनी देव की कुदरिष्टी आपके उपर पड़ रही है जब आप बात बात में जूट बोलने लगते हैं और आपकी सेहत भी खराब रहने लगती है तो इसका मतलब भी यही है कि आपकी कुंडलिनी में सनी ठीक से नहीं चल अगर कोई व्यक्ति कोर्ट केश के विवाद में फस जाता है, यह से मामले में कहीं उलज जाता है, तो इसका मतलब भी सनी देव की नराजगी से जोड़ सकते हैं, तो किन कामों की वज़े से यह नराज होते हैं, जब कोई व्यक्ति किसी गरीब की मदद करने की बजाए, उसे परेशान करता है, उसे कश्ट पोचाता है, तो उससे सनी देव नराज हो जाते हैं, उस पर सनी की असुप द्रिष्टी रहती है, अगर कोई व्यक्ति हमेशा गंदगी में रहता है, और आलस्य के चलते सफाई नहीं करता है, ऐसे व्यक्ति भी सनी माराज को बिलकुल नहीं आते हैं, ऐसे लोगों को उनकी कूद रिष्टी का सामना करना पड़ता है, अगर आप बेजुबानों को परिशान करते हैं, जानुवरों को तंग करते हैं, तो सावधान हो जाईए, सनी देव आपको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि सनी देव बेजुबानों को अराज हो जाते हैं तो सनीदेव आपसे तुरनत नाराज हो जाते हैं इसके साथ जो लोग चोरी करते हैं बलतकार करते हैं उनको भी सनीदेव की नाराजगी का सामना करना पड़ता है जो लोग मंदिर नहीं जाते हैं देवी देवताओं को अनादर करते हैं उने भी सनी के प्रकोप को जहलना पड़ता है तो ये कुछ कारण थे जिसके कारण सनी देव आपसे नराज हो सकते हैं सनी देव सैंचर है सैंच चलते हैं धीरे धीरे चलते हैं यदि कूद्रिष्टी आपके उपर चड़ गई, आपके उपर साड़े साथी उनकी चड़ गई, तो फिर बेटा धीरे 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 साड़े साथ साल में वो हटेगी, क्योंकि सनी आपको छोड़ते नहीं है, वो न्याय के देवता है, उनकी जिम्मेदारी यही है, संतुलन रखना, अच्छे और बुरे को दंड़ देना, उनके कर्मों के नुसार, उनके जीवन को अच्छा बनाना या बरबाद कर देना, तो यह सनी देव के नराज होने संबंदित वीडियो था, इसमें आपको काफी जानकरी दी है, यदि आपके जीवन में भी ऐसे लक्षना रहे हैं, या आपने ऐसा कुछ किया है, कि जिससे सनी देव नराज हो गए है, तो फिर आपको तुरंत किसी जोतिशी से, किसी भगत स किसी गुरू से संपर्क करना चाहिए, जो आपको सही रास्ता दिखा सके, कि शनी देव की नराजगी को कैसे दूर किया जाता है, तो आज के लिए इतना ही हर हर महादेव, जैसी दिराम